नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए General Knowledge के 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए दोस्तों बिना समय गंवाए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में हुए टाइगर सर्वेक्षण में किस राज्य में बाघों की संख्या सबसे अधिक है? हाल ही में हुए टाइगर सर्वेक्षण में किस राज्य में बाघों की संख्या सबसे अधिक है? ऑप्शन है आपके option A Karnataka, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan and option D Uttarakhand. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कर्नाटक। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में जो टाइगर का सर्वेक्षण हुआ है, मतलब सर्वे हुआ है, जनगणना हुई है, इसमें बाघों की संख्या सबसे ज़्यादा कर्नाटक राज्य में पाई गई है। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कर्नाटक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों आज का question number two, India post की इन सेवाओं में से किस एक को स्थायी रूप से बंद कर दिया गया है? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए तार, option B money order, option C डाक जीवन बीमा एंड ऑप्शन डी अंतर्देशीय पत्र। तो क्वेश्चन नंबर टू का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए तार। जी हाँ दोस्तों, इंडिया पोस्ट की इन सेवाओं में से तार जो सेवा थी उसके लिए स्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में अंतिम टेलीग्राम कब भेजा गया? भारत में अंतिम टेलीग्राम कब भेजा गया? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए तीस जुलाई 2015 को, ऑप्शन बी चौदह जुलाई 2013 को, ऑप्शन सी उन्नीस जुलाई 2009 को एंड ऑप्शन डी तेईस जुलाई 2001 को। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी चौदह जुलाई 2013 को। तो भारत में अंतिम टेलीग्राम भेजा गया चौदह जुलाई 2013 के लिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टेलीग्राम सेवा भी भारत में अभी जो है बंद हो चुकी है इंडियन पोस्ट की तरफ से, और ये जो आखिरी टेलीग्राम भेजा गया था वो चौदह जुलाई 2013 के लिए भेजा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खास करके उन युवाओं के लिए जो कि पोस्ट ऑफिस में जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं, मतलब पोस्ट विभाग में जाने के लिए इच्छुक हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी चौदह जुलाई 2013 को भारत में अंतिम टेलीग्राम भेजा गया। तो दोस्तों हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, पूरी दुनिया में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन कौन सा है? तो दोस्तों आपको बताना है कि पूरी दुनिया में संचार का सबसे तेज और सबसे सस्ता साधन कौन सा है। ऑप्शन है आपके कोरियर सेवा, option B email, option C fax and option D snail mail. तो ये तो सभी जानते हैं कि पूरी दुनिया में जो संचार का सबसे तेज और सबसे सस्ता साधन है वो ईमेल है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी ईमेल। ईमेल से दोस्तों हम फ्री में ही केवल नेट का यूज़ करके, इसका कोई चार्ज नहीं जाता, फ्री में एक आईडी से दूसरे आईडी में एक जस्ट एक सेकंड में हम कोई भी मैसेज इधर से उधर पूरी दुनिया में पहुंचा सकते हैं। तो सबसे सस्ता और सबसे तेज़ साधन संचार का इस समय केवल ईमेल है, जो कि पूरी दुनिया में ही पाया जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में प्रथम तार सेवा टेलीग्राम की शुरुआत कब हुई? भारत में प्रथम तार सेवा की शुरुआत कब हुई, मतलब किसके बीच हुई?
तो ऑप्शन है आपके बेंगलुरु और नैनी के बीच, ऑप्शन बी है कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच, ऑप्शन सी है इलाहाबाद और नैनी के बीच एंड ऑप्शन डी है जयपुर एंड जोधपुर के बीच। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच। जी हाँ दोस्तों, भारत में प्रथम तार सेवा कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच में शुरुआत की गई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप डिस्क्रिप्शन से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में पहली बार एसटीडी सेवा किन दो स्थानों के मध्य शुरू हुई? ऑप्शन है आपके जयपुर और Bikaner, option C Nashik and Pune, option C Lucknow and Kanpur and option D इनमें से कोई नहीं। तो भारत में पहली एसटीडी सेवा किन दो स्थानों के मध्य शुरू हुई? तो ऑप्शन है आपका ऑप्शन सी लखनऊ और कानपुर के बीच में। जी हाँ दोस्तों, भारत में पहली एसटीडी सेवा लखनऊ और कानपुर के बीच में स्टार्ट हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का correct answer option C Lucknow और कानपुर के बीच में। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में एसटीडी सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई? भारत में एसटीडी सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए 1950 में, ऑप्शन बी 1960 में, ऑप्शन सी 1965 में एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी 1960 में। तो दोस्तों भारत में एसटीडी सेवा की जो शुरुआत हुई थी वो 1960 में हुई थी और लखनऊ और कानपुर के मध्य ये शुरुआत हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ साठ में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ हुआ। भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ कब हुआ? तो ऑप्शन है आपके अठारह सौ ईस्वी में, उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में, अठारह सौ अस्सी ईस्वी में या ऑप्शन डी है अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। तो क्वेश्चन नंबर एट का हमारा करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। तो भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ कब हुआ था? अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, डाक विभाग की स्थापना कब हुई? डाक विभाग की स्थापना कब हुई? तो ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए 1844 में, ऑप्शन बी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ चौवन ईस्वी में एंड ऑप्शन डी अठारह सौ पचपन ईस्वी में। तो दोस्तों डाक विभाग की स्थापना हुई थी आपकी अठारह सौ चौवन ईस्वी में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी अठारह सौ चौवन। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से Current affairs, job notifications and general knowledge की वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। और दोस्तों इस वीडियो की जो भी पीडीएफ फाइल है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड आप कर सकते हैं, फ्री में डाउनलोड होगा, उसके लिए कोई भी आपको चार्ज नहीं देना होगा। और मैं अपने चैनल पर डेली की डेली ये वीडियो लेकर आता रहता हूँ, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो इस क्वेश्चन इस वीडियो में केवल दस क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन रह गया है, मैं आपको नौ क्वेश्चन बता चुका हूँ। तो आपको इसके वीडियो के देखने के बाद में ये भी बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन आपने सही करेक्ट किए, मतलब जिनका आंसर आपको पहले से ही पता है। तो आपके लिए वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन ठीक हुए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, पहली बार डाक टिकट यहाँ जारी की गई थी, मतलब पहली बार डाक टिकट कहाँ पर जारी की गई थी? ऑप्शन है आपके Lahore, Islamabad, Karachi and option D है आपका दोस्तों हैदराबाद। तो पहली बार भारत में डाक टिकट जो जारी की गई थी वो करी करी गई थी कराची में। तो दोस्तों ये आज़ादी से पहले की बात कर रहा हूँ मैं, आज़ादी से पहले डाक टिकट जारी हुई थी तो वो कराची में थी। उस समय कराची और लाहौर, इस्लामाबाद सभी ये भारत के पार्ट थे। अभी कराची, लाहौर और इस्लामाबाद पाकिस्तान में जा चुके हैं, तो पहले ये भारत के ही पार्ट थे, इसलिए पहली बार डाक टिकट जारी किया, किया गया था कराची में। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी कराची। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल, नेक्स्ट क्वेश्चन तो है नहीं, सॉरी। तो इस वीडियो में थे दस क्वेश्चंस। THANKS FOR WATCHING. कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।